असलाम वालेकुम, वेलकम, वेलकम, रूवी के किचिन में वेलकम, आज हम बहुत सारी फर्माइशों के बाद एक बहुत यमी सी मेरे स्टाइल की पकोड़े वाली कड़ी बनाते हैं अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो लाल सब्सक्राइब कर बटन दबाएं, बराबर पर ये बेल का आइकॉन है इसको दबाने सा आपको मेरी रेसिपी सबसे पहले फ्री में देखने मिलेगी, वीडियो अच्छी लगें थम्स अब देखे हम मत्की में बना रह है वो ओल्डन डेस का तसवर आता है प्लस ये योगर्ट से बनीवी चीज होती है तो मत्की में बनके और ऐसा लगता है एहसास अच्छा होता है देखें सबसे पहले हम ये मेथी दाना जो के मैंने कोटर टीस्पून लिया है ये डालेंगे इस से क्या के कड़ी में एक एट ये चला गया एक्चुली तो सारी चीजें ही डाल दिया लेकिन एक सेकंड के फरक से हमने इसको डाल दिया देखें अब मट्की में जब लकडी का चम्मच चलता है तो कितना मजा आता है देखें हमारा चूला जो है वो मीडियम पर है और हम सारी चीजे डाल देगे जो कि एक थीस्पून साबत जीरा है चार साबत लाल मिर्चे है एक तीस्पून ही राय है और इतने कडी पते है जो कि एक डिर टेबल स्पून होंगे ये सब चलेगा अनदर इतनी अच्छी खुश्बू आ रही है कड़ी पत्तों की मेथी दाने की लाल मिर्च की जीरे की कॉम्बिनेशन गजब का है चले अब हम इसमें यह हमारा सॉटे हो गया है अब हम इसमें डालेंगे अपना देखे हमारे पास दो टीस्पून भरकर जिंजर है और एक टीस्पून पिसीवी हरी मिर्च है यह हम डाल देते हैं अब हमन रिचूला फोड़ा से स्लो कर दिया था वीदियन कर दिया था जब होप्ण पड़ पड़ा था अब हम दोबारहा थोड़ा साही कर देते है कि इसको हम एक मिनट बहुनेंगे सारे चीजों को चले आप एपहम इसमें एक टेबलस्पून पानी डालेते हैं चूला हमारा मीडियम पर ही है, दो मिनिट हम भूनेंगे, जिंजर को और हरी मिर्चों को इन चीजों में, चले आप जो हम स्पाइसे डालेंगे, देखे यह हमारी आधा टीस्पून हल्दी, आधा टीस्पून गरम मसाला पिसावा, एक टीस्पून पिसीविल आल मिर्च, एक टीस्पून जीरा पाउडर और एक टीस्पून नमक, यह सब चला गया अंदर, अब हम इसमें एक टेबल स्पून पानी डाल देते हैं, ताकि हमारा मसाला जलेना, चले आप इसको हमें एक दो मिनिट भूनेंगे, पानी डाल के, थोड़ा सा, देखे, इस पॉइंट पर, जब हमने पानी के छीटे दे दे के, इसको अच्छी तरह दो-तीन मिनिट भून लिया है, तो जब यह इतना ड्राय हो रहा है, इस पॉइंट पर हम अपना आधा कप टोमैटो क्रश किया वर डाल रहे हैं, आप बड़ा सा एक टेमा आपका दिल चाहे, यह चला गया, ऐसी चटपटी सी, और कोड़े वाली कड़ी होगी, तंदूर की रोटी, चावल, सब में मज़ेदार लगेगी, आचा देखे, अब यह हमारा मसाला खुद से ही थोड़ा सा भूनेगा, एक दो मिनिट जब तक हम अपने बेसन और दही के, को फेट लेते हैं, चले देखे, हमारे पास आप हाथ से भी फेट सकते हैं, आप ब्लेंडर में भी फेट सकते हैं, आपको जो दिल चाहे, आप करें, यह ज़रा फैस्टर बे है, तो मैं इस से कर रही हूँ, मेरे पास तीन कप दही है, मैं इसमें डालती हूँ, और यह आधा कप मेरे पास बेशन है चने काटा अब आधा लिड लगाया चले जी हमेसे ब्लेंड कर देते अधे कई जी हो गया और हमारा मसाला भी भुन गया है अब हम इसमें डियर्क यह अपना डाल देंगे देखे हमने पानी ॹिसलिह नहीं डाला था जब हम ब्लेंडर में दही फेटते हैं तो अब हम च्प्रें अब आधा रहे ही पदली में डाले्याे तो मेरे हिसाब से कंसिस्टेंसी जो है वो अच्छी है तो आप पकाने के लिए हम पानी डालेंगे तो मैं एक कप डाल दूँगी पानी यह तो हो गई अब हम जटपट पकोड़े बनाते हैं अच्छा देखे हमारे पास एक कप बेशन है जो के मैंने चान लिया था ताके गुटलियां ना रहे अच्छा इसमें हम डालेंगे एक टीस्पून हमारे पास हल्दी है एक टीस्पून नमक है एक टेबल स्पून सूखी म और एक टीस्पून भरके पर एक टीस्पून साबच जीरा तो यह सब चला गया अंदर है अच्छा अब यह है हमारे पास एक टीस्पून लसन का पेस्ट और एक टीस्पून हरी मिर्चों का पेस्ट यह चला गया अच्छा थोड़ी सी रफली चॉप हमने कीती अनियन जैसे कोटर कप की असपास बोडल दें, ये मेरी आदी हरी मिर्च 스izim, इसमे रफली बैना मैं ने चौप कर ले, ये डाल दिया मुंदत आपकी मर्जी आपको कम तो मिक्स कर लेते हैं अच्छे तरह जीए हमने मिक्स कर लिया अब हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल रहें यह देक हमारे कोटर कप का मेशरमेंट है हम चारे आपको एक जकी पता चले कि कि तना अगया है पहले हम कोटर कप डालते है अफिर हेलाते है कि अच्छा अब हम कोटर कप और ढाल टाल रहे खीक इस से जाद़ा जाने की चांसे से नहीं है यह बिलकुल सही कंसिस्टन्सिये हम ऐसा ही चाहरे थे शाले जी यह हमारा हमेजा रेड़ी हो गया है देखें कंसिस्टन्सिज देख लें हाँ यह हमारा कहसे लग रहा है, यह यू किया तो गिर रहा है, ना ड्राय की तरफ है, ना जादा लिक्विट की तरफ है, बस ऐसा ही है, जैसे दिख रहा है. अजिए हम सबसे पहले अपनी कडी को जरा हिला लेते हैं उस मुबाल भी आगया है बडी जबादस कुसम की पक रही है और कह रही है वेर इस मैं पकोरा, वेर इस मैं बड़ी, मुझे अपना फ्रेंड चाहिए तब यह हम फ्रेंड को फ्राय करके अंदर डालें मालें 4 एक नहीं मीडियम पर ही है और आप हम पकोड़े डालना श्रु कर अपागो मेंद्रेट कड़ी जनरल सब को बहुत पसंद आती है इक दो देखा जाए तो जैसे दाल गोश्ष्ट न इस तरह से यह काफी हर दिल अजीज डिश है हमाई अभी सब बहुत पसंद करते हैं खास तोर से हमारी एक प्यारी बेटी सना उसकी दो फेवरेट है कि देखे कैसे सुनहे दर हो गा हमघा पकोड़ बस अब इस पॉइंट पर हम डायरक इसको कमें दाल देंगे और यह उठाते हैं हम वह देखो के तो मुल्मारे होगसूरत रखप्सूरत ऊकॉर तॉरे अशार धिस पोईंट पर हम कढ़ी का चूला थोड़ा सा मीरियम लो कर देंगे और यह हम कड़ी को थोड़ा सा एक खिला लेते हैं चले हम अपने दूसरे पकोड़े डालेंगे कि स्विधान थोड़े से जो रहे गया वह पकोड़े बना लेते हैं यह देखें हमारि लाइस बैच विवी हो गया कैसे सुन्हरे-सुन्हरे पकोड़े बनाने हल्दी डालिएगा थाकि सुन्हरे बने बिल्कुल डाक जाधा नहीं होने चीह अच्छा देखें ये हमारी कंसिस्टेंसी जो है जिक अच्छी सी गाड़ी-गाड़ी सी जबदसी कड़ी है अच्छा इस पॉइंट पर अब आपके घर पे जिस्टाइस पसंद किया जाता है इस पॉइंट पर आप दो एक टेबल स्पूम पानी बीडाल सकती है आप ऐसे भी रहने दे सकती है आपकी मर्जी लेकिन मैं जैसे चूंके ठंडी होने के बाद कड़ी जो है वो गाड़ी हो जाती है तो मैं यह जो है इसको भरके एक डाल देती हूं ताके मेरी कड़ी की कंसिस्टेंसिशी मुझे यह देखें यह जाब है ना यह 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 अच्छी लग अपने यह जारे पर या यह जो भी हम जिससे तल रहते उस पे अपनी कुछ जितनी भी आपको पसंद हों हरी मिर्चे थोड़ी सी रख लेते हैं थोड़ी सी प्याज रख लेते हैं स्लाइस कीवी थोड़ी सी बिलकुल बगार के लिए और हम इसको इस सरह से रेडी कर लेते है चलिए अब हम इसको अपने कढ़ी पर डाल देते हैं हम थोड़ा सा इसमें से तेल भी लेकर डाल देते हैं यह देकर यह प्याज और यह यह तो चली गई हमारी और अब हम इसमें जो गरम-गरम हमारा तेल है वो एक ठेबल स्पून डाल देते हैं यह देखे अ यह हमारा तड़का हो गया और हमारी कड़ी जो है रड़ी हो गई चले देखे हमारे गरम गरम चावल रड़ी है और देखा आपने कितना जबरस सी जटपट सी पकोड़े वाली कड़ी बन गई गरम गरम धुआ निकल रहा है हम देखें ता सही कैसी यमी सी गरम गरम चटपटे से पकोड़े प्लीज आप लोग भी ट्राइब कीजिएगा दूजरे पता है आप लोग बनाते हैं खुछ होते हैं मुझे कॉमेंट्स करते हैं अप्रिशियेट करते हैं मैं उससे बहुत जादा खुछ हो जाती हूं आप लोग की लाइफ खुपसूरत हो कमफरडेबल हो और मज़ेदार हो यही खुआश है चलती हूं दौाओं मेरे याद रखियेगा एक रेसिपी के पुपसाद दुबारा लोटते हूं लव यू आल बाय अल्ला हाफिज पुपस्टी पुपस।